नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Bhanu भार्गव और आप देख रहे हैं GK with Bhanu चैनल। साथियों, आज के वीडियो में हम जानेंगे मध्य प्रदेश प्रमोशन से लेटेस्ट अपडेट निकल करके आ रहे हैं, जहां राजपत्र जारी हो गया है 1 दिसंबर 2022 को, जिसके तहत नए नियम निर्देश जारी किए गए हैं और करीब पचास हजार पदों पर भर्ती, सीधी भर्ती के अलावा पचास हजार पदों पर होना है प्रमोशन, विभिन्न पदों पर होना है। साथ में मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती के लिए पात्रता परीक्षा 2018 की मार्कशीट आगे भी वैलिड रहेगी और इसकी दो परीक्षाएं होंगी। तो ये संपूर्ण जानकारी जानेंगे इस वीडियो के अंतर्गत। आप इसी प्रकार से शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो हमारे लगातार आपको मिलते रहे। साथ ही वीडियो को लाइक करना नहीं भूले। चलिए अब हम इस खबर को डिटेल में जानते हैं।
साथियों, मध्य प्रदेश राजपत्र 1 दिसंबर 2022 को जारी हुआ है शिक्षा विभाग का, स्कूल शिक्षा विभाग का। वहीं इसके अंतर्गत है मध्य प्रदेश राज्य स्कूल शिक्षा सेवा शैक्षणिक संवर्ग एवं भर्ती शर्तें नियम जो दिया है 2018 अनुसार निम्नांकित संशोधन किए जाते हैं। अब इसमें हम खासकर शिक्षकों से रिलेटेड सबसे पहले देखते हैं क्या नियम क्या उपबंध दिए गए हैं। जैसे कि उप नियम चार खंड खा के पश्चात निम्नलिखित खंड स्थापित किए जाए। गा के अंतर्गत स्थापनापन्न से रूप कार्य करते हुए निम्न नियुक्तियां जो रहेंगी, यदि पदोन्नति पदों की रिक्तियों को तत्काल भरने की आवश्यकता है और उपयुक्त शिक्षक वरिष्ठता सह उपयुक्त के आधार पर उपलब्ध हैं, तब संबंधित पद का नियुक्ति प्राधिकारी आगामी आदेश तक स्थानापन्न रूप से उच्च पद पर कार्य करते हुए आदेशित कर सकता है। तो साथियों, इसका मतलब यह है कि यदि कोई शिक्षक साथी किसी भी अन्य पद पर उच्च पद पर प्रभाव देने की आवश्यकता तत्काल पड़ती है, तो जो शिक्षक जिस पद पर कार्य कर रहे हैं तो उन्हें उस पद पर कार्य करने की अनुमति दी, अनुमति दी जा सकती है। ऐसे में उच्चतर पद का स्थानापन्न रूप से कार्य करने के लिए आदेशित शिक्षक का वरिष्ठता पर या ऐसे उच्चतर पद श्रेणी के वेतनमान पर कोई दावा नहीं होगा, परंतु वह तब तक ऐसे उच्चतर पद को धारण कर सकेगा जब तक कि ऐसा शिक्षक ऐसे उच्चतर पद पर स्थानापन्न रूप से कार्य करता है। ऐसे स्थानापन्न रूप से कार्य करने वाले अधिकारी ऐसे उच्चतर पद पर पदोन्नत किसी शिक्षक द्वारा यथा प्रयोज्य ऐसे उच्चतर पद की समस्त शक्तियों का प्रयोग करेगा जिस पर वह वर्तमान में स्थानापन्न रूप से कार्य कर रहा है। तो साथियों, जहां देखा गया था उत्कृष्ट मॉडल पद मॉडल में जहां माध्यमिक शिक्षक थे जिन्हें उच्च माध्यमिक शिक्षक वाले विषय पर पदस्थ किया गया था, तो वो उन पदों पर कार्य करते रहेंगे और उन्हें उस जो वर्तमान में जो वेतन मिल रहा है वह वेतनमान उन्हें प्राप्त होगा। तो एक तो ये वही नियम है कि अगले पद पर कार्य कर सकेंगे जो शिक्षक साथी है। अब इसके बाद अगला नियम दे, हम देखते हैं इसमें ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण की है, शिक्षक चयन परीक्षा में सम्मिलित होना अनिवार्य होगा। नियुक्ति की प्रक्रिया समस्त संवर्ग अभ्यर्थियों की योग्यता सूची की जाने की प्रक्रिया शासन के कार्यपालिका आदेशित निर्दिष्ट की जाएगी, जिसमें हिंदी अंग्रेजी माध्यम अध्यापन कराने वाले शिक्षक पृथक पृथक चयन प्रक्रिया की जा सकेगी। साथियों, यहाँ पर हम पहले तो देखते हैं कि कितने संख्या में प्रमोशन होंगे और कौन-कौन से पदों पर प्रमोशन होंगे। अनुसूची एक नियम फाइव के अंतर्गत शैक्षणिक संवर्ग के लिए जो प्रावधान किए गए हैं, सेवा में सम्मिलित पदों की संख्या है, पदों की कुल संख्या है, वर्गीकरण है, वेतनमान है, नियुक्तिकर्ता अधिकारी अभियुक्ति। तो यानी जो नया शैक्षणिक सेवा संवर्ग है जिसमें प्राथमिक शिक्षक, उच्च माध्यमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक, इन पदों पर प्रमोशन इनका हो सकेगा। जैसे कि इनका वेतनमान भी दिया गया है और इसमें से कुछ पद सीधी भर्ती से भरे जाएंगे और कुछ पद जो कि प्रमोशन के द्वारा पदपूर्ति की जाएगी। तो जैसे कि प्राचार्य हाई स्कूल, उपप्राचार्य, इस उनके पदों की कुल संख्या जो रहेगी दस सौ पचास प्लस चौंसठ रहेगी, करीब ग्यारह सौ चौदह पदों पर ये पदों की पूर्ति की जाएगी। ये सभी पद जो भरे जाएंगे वो प्रमोशन के द्वारा भरे जाएंगे। उच्च माध्यमिक शिक्षक का जो पद है वो है चौंतीस हज़ार सात सौ तिरासी पद इसमें रहेंगे और उच्च माध्यमिक शिक्षक में से जो 50% पद सीधी भर्ती से और 50% पद जो रहेंगे वो प्रमोशन के द्वारा। प्रधानाध्यापक माध्यमिक शाला 250 पद ये भी प्रमोशन से भरे जाएंगे। माध्यमिक शाला के साठ हज़ार छः सौ छियासी पद स्वीकृत होंगे और उसके तहत आधे पद प्रमोशन से भरे जाएंगे। खेल शिक्षक के पद माध्यमिक शिक्षक के पद हैं। अब हम आगे देखते हैं इन विभिन्न पदों का ये तो वेतनमान दिया गया है, अब पदपूर्ति इनकी किस प्रकार से की जाएगी। तो अन, अनुसूची दो नियम फाइव और चार शैक्षणिक संवर्ग के अंतर्गत पदों के नाम और पदों की कुल संख्या है और भरे जाने वाले कर्तव्य पदों की संख्या का प्रतिशत रहेगा। तो साथियों, जैसे कि प्राचार्य हाई स्कूल जो कि कुल पद रहेंगे एक हज़ार पचास प्लस चौंसठ और इसमें शत प्रतिशत पद भरे जाएंगे प्रमोशन के द्वारा। उच्च माध्यमिक शिक्षा के जो पद हैं उसमें से चौंतीस हज़ार सात सौ नवासी पद पदपूर्ति होना है, जिसमें पचास प्रतिशत पद सीधी भर्ती से और पचास प्रतिशत पद प्रमोशन से भरे जाएंगे। यहाँ पर हम बता देना चाह रहे हैं साथियों कि जैसे कि चौंतीस हज़ार सात सौ नवासी पद हैं, इनमें से सत्रह हज़ार चार सौ पदों पर अभी भर्ती हो गई है, पिछले साल भर्ती हुई थी और करीब पंद्रह हज़ार पद, बारह हज़ार पदों पर पूर्ति हो गई है। इसमें से शेष जो बचे पद हैं वो करीब पाँच हज़ार पद और शेष हैं, तो इन पर पदपूर्ति और की जाएगी अभी आगामी समय में। और इतने ही पद सत्रह हज़ार चार सौ पद वर्ग एक के उच्च माध्यमिक शिक्षक का इन पर प्रमोशन किया जाएगा फिफ्टी परसेंट पदों पर आगामी समय में। तो यानी इतने पद प्रमोशन से भरने वाले हैं। वहीं प्रधान अध्यापक माध्यमिक शाला के दो सौ पचास पद शत प्रतिशत ये प्रमोशन से भरे जाएंगे। हाई स्कूल प्राचार्य का जैसे मैंने बता दिया है ग्यारह सौ चौदह पद हैं और ये उच्च माध्यमिक शिक्षक से इन्हें पदपूर्ति की जाएगी नए शैक्षणिक सेवा संवर्ग के द्वारा शत प्रतिशत। तो हमारे उच्च माध्यमिक शिक्षा के करीब उन्नीस सौ अंठानवे से लगातार उनकी पदों का प्रमोशन नहीं हुआ है, अपने उसी पद पर सेवाएं देते आ रहे हैं करीब चौबीस वर्ष से, तो अब प्रमोशन के रास्ते खुलने वाले हैं। वही देखते हैं अगला जो दिया गया है, माध्यमिक शिक्षा के करीब साठ हज़ार छः सौ छियासी पद हैं, पचास प्रतिशत पद सीधी भर्ती से और वहीं पचास प्रतिशत पद प्रमोशन से भरे जाएंगे। तो इसमें अगर देखा जाए साठ हज़ार छः सौ छियासी पद जो है सीधी भर्ती से, उसमें से करीब दस हज़ार पद जो फिफ्टी परसेंट में मान लीजिए तीस हज़ार पद, तीस हज़ार पद सीधी भर्ती से दस हज़ार के करीब पद भर दिए गए हैं। बीस हज़ार पदों पर अब पद पूर्ति की जाएगी। वहीं शेष तीस हज़ार तीन सौ तैंतालीस पदों पर प्रमोशन होगा माध्यमिक शिक्षक के। माध्यमिक शाला खेल शिक्षक के जो पद हैं नौ सौ इकतीस पद हैं, इनमें से पचास प्रतिशत पद सीधी भर्ती से और पचास प्रतिशत पद करीब इसमें से चार सौ पचहत्तर पद प्रमोशन से भरे जाएंगे। माध्यमिक शिक्षक संगीत ये भी पचास प्रतिशत सीधी भर्ती से और पचास प्रतिशत पद सीधी भर्ती से भरे जाएंगे। वहीं माध्यमिक शिक्षक IT प्रक्रियाधीन रहेगा, ये भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पद पूर्ति की जाएगी। वहीं प्रधान अध्यापक प्राथमिक शाला के ये शत प्रतिशत पद दो सौ पचास पद है जो कि सीधी भर्ती से ना होते हुए सभी प्रमोशन से पद पूर्ति की जाएगी। बाकी प्राथमिक शिक्षक विज्ञान और प्राथमिक शिक्षक के एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ तैंतालीस पद शत प्रतिशत सीधी भर्ती से भरे जाएंगे और ये आगामी पाँच वर्ष तक इनकी पद पूर्ति होती जाएगी। जैसे जैसे शिक्षक रिटायर्ड होते जाएंगे और इन पदों पर पूर्ति होती जाएगी और ये इतने करीब पद हैं। और साथ में प्राथमिक शिक्षक खेल के आठ सौ साठ पर शत प्रतिशत सीधी भर्ती से किए जाएंगे। वहीं प्राथमिक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला शिक्षक के पदों पर, वहीं प्राथमिक शिक्षक संगीत के एक सौ पचास, प्राथमिक शिक्षक संगीत नृत्य दो सौ चौवन पद और प्राथमिक शिक्षक IT पर। पद स्वीकृति की प्रक्रिया जैसे कि शिक्षा विभाग में नियमित कैडर अथवा सहायक शिक्षक, उच्च श्रेणी शिक्षक व्याख्याता के पद डाइंग कैडर पर कार्यरत लोक सेवा के सेवानिवृत्त होते जाएंगे, वैसे वैसे उनके पदों पर पद जुड़ते जाएंगे और उच्च माध्यमिक शिक्षा के कृषि के शत प्रतिशत पद सीधी से भर्ती से भरे जाएंगे। तो साथियों जी इसके बारे में जैसा कि दिया गया है, अब हम देखते हैं नियम आठ के अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक इक्कीस वर्ष इसकी न्यूनतम सीमा है, प्रशासनिक अनुसार रहेगा और इसके जो नियम दिए गए हैं अगले वीडियो में हम इन को अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो साथियों एक बड़ी खबर है, मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग में प्रमोशन से संबंधित और जो प्रमोशंस के और क्या नियम जारी होंगे, इस पर एक और विस्तृत वीडियो हम लेकर के आ रहे हैं। अंकों का विभाजन किस प्रकार से होगा, कौन-कौन से शिक्षक साथी प्रमोशन के लिए पात्र रहेंगे, किस विषय में अधिक चांस बन सकते हैं प्रमोशन के, जैसे कि हमारे बहुत सारे शिक्षक साथी जो कि प्राथमिक शिक्षक है, माध्यमिक शिक्षक में जहां उनका प्रमोशन होना है तो वो किस विषय से यदि वो उसमें योग्यता रखते हैं तो उस आधार पर उनके प्रमोशन सबसे अधिक हो सकते हैं। साथ में माध्यमिक शिक्षक, उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए उनका कौन सा विषय सबसे अधिक प्रमोशन दिलाने के लिए उनके सहायक है, उन पर अधिकतर प्रमोशन होंगे और उनके कितने पदों पर पद प्रमोशन होंगे, ये संख्या हम लेकर के आएंगे। साथ में जो उच्च माध्यमिक शिक्षा का उनका एक हज़ार चौदह काफ़ी पद हैं और ये हाई स्कूल प्राचार्य के लिए प्रमोट होंगे। तो साथियों मिलते हैं अगले लेटेस्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मध्य प्रदेश। साथियों वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिए।